बूर्णिंग मैं साथ चादनी, भी एट थर्ड समस्टर पर्यावरन प्रदूशन सर्वे जन्वरी दोजार वाइस मेरे टॉपिक है म्रादा प्रदूशन मेरे द्वारा यहाँ पर्यावरन प्रदूशन सर्वे और आफ लाइन दोनों माध्यम में किया गया है जिसमें ओनलाइन माध्यम में मेरी द्वारा 18 जन्वरी को वाटसप स्टेटस के दरू लोग को अवेर किया गया जिसमें मेरी दो कविता हैं थी स्वरचित कविता जिसमें फर्स्ट कविता है साफ सफाई की आदत अपनाओ कूडा कूडे दान में डालू मत फैलाओ इधर उधर अच्छी आदत तुम अपना लो सदर सफाई अपनाओ सुंदर अपना गाओ शेहर बनाओ सैकिन है स्वच्च पर्यावरण पे मिखले सफाई करने संकल्प कड़ा माने हम कचड़ा उठाने की सर्मिंदिगी से देश बड़ा माने हम साफ पर्यावरण की चाह में हर समय पर क्लम चले सैकिन है उन्ने जन्वन को वरख्ष धरा का अबोसन करता दूर ये प्रदूशन पर्यावरन प्रदूशन एक बुराई इसके कारण बहुत होने है जान गवाई सब मिलकर कदम बढ़ाए प्रदूशन को जड़ से मिटाए उसके बाद 19 जन्वरी को मेरे द्वारा इसा फॉंडेशन तरह सद्वरू द्वारा चलाया गया पर्यावरन समदी तेक पर्योजना है इसे अपने स्टेटस पर लगाने का मेरा एक ही उद्देश था कि लोगों को पर्यावरन के प्रती जागरूप करना जो उनके द्वारा 1 जनुरी को कोटेशन दिया गया था वो इस प्रकार है इस साल हम पर्यावरन और आध्यात्मिक इस तर पर जागरूप लोगों को एक साथ लाना चाते हैं ताकि धर्ती पर मौझूद सभी जीवन के फाइदे के लिए हम जबर्दस्त असर पैदा कर सकें एक सचेतन धर्ती के निर्मान के लिए आप हमारे सामीलों प्रेम और आजर्वाद मेरे द्वारा किया गया यह कार्य वर्षत के दुरू लोगों को जो अवेर किया गया लोगों के द्वारा सकारात्मक प्रक्तिकिया दे गई मेरे द्वारा ओफलाइन माध्यम में जो सेकिन है ओफलाइन माध्यम इसमें 19 जनवारी 2022 को वेडनस डे के दिन मेरे दवारा अपने शेत्रिक मुक्तिश्वन निताल में मृदा परदुश्यान वो उसके कारण दोड़न दोड़ा अगर आज हम अपने दादा और नाना से पूछे कि वो अपने समय में खेती कैसे करते थे तो उनका जवाब सुनकर हम हैं। या फिर वो हमारे सोच से बिलकुल परे जवाब देंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि पिछले कई दसकों से खेती में जबरदस्त बदलाव हुए हैं। तो इसके बदलाव और तुशी छेत्र में तेजी से बढ़ते आदुनी की करण के खारण हमारे बुजुर्गों के समय के खेती और मौजुता खेती में जमीन और आसमान का फर्क आ चुका है। तो इसके बाद हम जानते हैं कि मुक्तिशो ने निताल छेत्र में रहने वाले जो चंदन जी जो 59 वर्षी हैं वह मटर वह आलू की खेती कर रहे हैं। वह इस गहों के किसानों में से सबसे बड़े किसान हैं जो समय समय पर प्रशिक्षन के लिए विविन्य चेत्र में जाती रहते हैं। तो उनसे जानेंगे कि किस प्रकार से वह खेती कर रहे हैं और इनकिन चीजों का उप्योग कर रहे हैं। आज के समय में खेती करने की तरीकी उनकी द्वारा बताएगे कि फस्ट है आदुमिकरसी अंत्रों का उप्यों, हाइब्रेट बीचों का उप्यों, किटनासक दवाओं का उप्यों और रासाइनी खाद बीच का उप्यों आज पहाड में बैलू की जगे टक्तर का उप्यों किया जा रहा है, हाइब्रेट बीच लगाए जा रहे हैं, आलू या मडर में रासाइनी खाद या यूरिया का उप्यों का उप्यों का छड़का, हप्ते में दो बार किया जाता है, जिससे फसल के तयार होने तक कंटिन्यू किया जाता है, तो एक ही फसल के साथ दूसरी फसल को उगाया जाता है, इस सभी कारणों से आने वाले समय म्रदा प्रदूशन बहुत अदिक होगा, आई जानते हैं म्रदा प्रदूशन क्या है, म्रदा प्रदूशन उपजाओ भूमे की मिट्टी का प्रदूशन है, जो व नहीं है पौधों का जीवन है जहरीली प्रदूशक बहुत ही खतरनाक होते हैं जो मिट्टी की बहुत ही राशाइनिक और जैविक गुडू पर प्रतिकुल प्रभाव डालते हैं मिर्दा प्रदूशन स्वास्त के लिए बहुत खतरनाक है आगी जानेंगे हम मिर्दा प्रदूशन को रोगने के उखाए पेड़ पौधे अत्यदिल मात्रा में हमें लगाने चाहिए दूसरा है पोशक चेत्र वन आईए जानते हैं इस चेत्र के माध्यम से वन किस प्रकार से लाबदाग है हमारे लिए वनों से मनुष्य को इधन के लिए लकड़ी और पानी जलसरोत प्राप्त होते हैं पसू के लिए चारा पसू के बिचावन के लिए पत्तियां पसू से हमें बैल सकती मिलती है जो खेतों की चुताई के काम आते हैं खेतों के ल आनो का लाइफ बैलेंस एक्वल रहता है दूसरा हम दखेंगे फसल चक्रव 10 success के इस चित्रे माधियम से किसान को खीति फसल करनी चाहिए जैसे और लिए की फसल है कि जिस रिटू ने बोय जाते हैं उसी रिटु में बोनी चाहिए और जायास की फसल है खरीफ की फदल है इत्यादी जो फदल है इन सब को उसी रितू के अकॉर्डिंग हमें बोना चाहिए किसान को बोना चाहिए जिससे हमें भी हमारी मिट्टी को भी नुक्षा ना हो और हमारा जो लाइफ बैलेंस है वो एकॉल रहे है इसके बाद हम निसकर्स की बात करेंग जो इन सब का सार है जित्रगारा बतायागा आज ही सब कुछ पा लेने के लोब में आने वाले कल की दो दसा बना देने को ना समझी के सिवा और क्या कहेंगे यह ना समझी जितनी अधिक रशी चेत्र में हुई है उतनी शायद और कहीं नहीं एक बार ही मैं खेतों से सब कुछ छीन लेने की सनक के कारण रासाइनिक हादों एवम कीटनासक दवाओं का प्रचलन इधर बेतहासा बड़ा है इस प्रचलन से तदकालिक राहत तो जरूर मिली है खेतों में उत्पाद भी बड़ा है लेकिन इन तदकालिक लावों के पीछे क्या चुपा है यह जानने की शायद हम मैंसे किसी ने कोई जरूरत नहीं समझी हमारे आज के कारणा में हमें कल क्या प्रड़ाम देंगे इस सत्वाद येदि हम विचार करें तो उस लालजी आदमी का किस्सा हमारे आँखों के सामने तैरने लगेगा जिससे एक साथ सारे सोने के अंडे पा लेने के लिए बेजारी मुर्गी की जान लेनी रासाइनिक हाथ के उप्योग के समझे में भी कुछ ऐसी ही बात है इसके उप्योग से थोड़े समय के लिए उत्पादन तो जरूर बढ़ता है किन्तु इसके साथ ही मिट्टी में विद्यमान जैविक पोसक तत्व का नास होता है साथ ही मिट्टी की प्राकरतिक सनरचना भी विकृत हो जाती है जिन खेतों में रासाइनिक उर्वरकों का उप्योग किया जाता है उनमें पानी की मांग भी बढ़ जाती है उत्पादन की मात्रा बरकरार रखने के लिए दूसरी तीसरी बार क्रमसह ज्यादा रसायनों का प्रयोग करना पड़ता है जिससे खर्चा बढ़ने के साथ मिट्टी की प्राकृति उर्वरता नस्टो होने के दर भी बढ़ जाती है वनों के काटे जाने से भोस्कलन या मिट्टे का कटा वधिक हो गया है जिससे उपजाओ मिट्टी बह जाती है और जमीन में मिट्टी के ठेले या पत्थर मातर रह जाते हैं इस प्रकार भूमी की उर्वरा सक्ति कम होती जा रही है खनन कार्यों द्वारा भी धर्ति की पारिस्तिति की को विगाड़ा गया है तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए प्रतियक वर्स पाज दिसंबर को विस्व म्रदा दिवस के रूप में मनाया जाता है तो आएए मिलकर कदम बढ़ाएं म्रदा प्रदूशन को जड़ से मिटाएं थैंक यू